हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है पुष्कर और आप देख रहे हैं techscrew. ये है Amazfit का एक budget smart watch Amazfit Bip 3 और आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किस तरीके से आप Amazfit bip 3 में custom watch face अप्लाई कर सकते हैं। मतलब आप अपने गैलरी का कोई भी फोटो या फिर कोई भी फोटो क्लिक करके उसको as a watch face use करना चाहते हैं तो वो आप किस तरीके से कर सकते हैं। बट उसको करने से पहले आपको इस smart watch को जो है ना अपने फ़ोन के साथ सेटअप करना होगा। एंड्रॉयड फ़ोन के साथ किस तरीके से आप इसको सेटअप कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, उसके ऊपर वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे है जो आप जाके देख सकते हैं। अगर आईफोन के साथ Amazfit bip 3 का सेटअप वीडियो आप देखना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। एक बार जब आप इस Amazfit bip 3 को zepp app के थ्रू अपने एंड्रॉयड फ़ोन के साथ सेटअप कर लेते हैं, zepp app को आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको प्रोफाइल सेक्शन में जाना है, अपने smart watch को सेलेक्ट करना है, वॉच फेसेस के ऊपर आपको टैप करना है। काफ़ी सारा वॉच फेसेस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है, बट हर एक watch face जो है वो कस्टमाइजेबल नहीं है। कुछ वॉच फेसेस कस्टमाइजेबल है, बट हर एक watch face में आप कोई भी फोटो जो है ना as a watch face use नहीं कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पे आपको ये जो दो वॉच फेसेस आपको देखने के लिए मिलता है, जो कि यहाँ पे चाइनीज़ टाइटल के कैटेगरी के अंडर में शो कर रहा है ना, इन दोनों में से कोई भी watch face को आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। एंड यहाँ पे आपको नीचे प्लस का आइकन देखने के लिए मिलता है। अगर आप दूसरा वाला watch face भी सेलेक्ट करते हैं ना तो यहाँ पे भी आपको नीचे में प्लस का आइकन देखने के लिए मिलता है। इसके ऊपर आपको टैप करना है। उसके बाद या तो आप फोटो क्लिक कर सकते हैं या फिर आप फोटोज़ को सेलेक्ट करके जो है ना अपने गैलरी में रीडायरेक्ट हो जाएंगे। एंड आप अपने गैलरी में से कोई भी एक इमेज जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं, उसको जूम इन जूम आउट कर सकते हैं, अपने हिसाब से उसको सेटअप कर सकते हैं। सेलेक्ट पे टैप करेंगे एंड उसके बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है ना प्रीव्यू इस तरीके से शो कर रहा है। अब यहाँ पे ये जो डेट एंड टाइम का फॉन्ट है, इसके कलर को आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। आपको यहाँ पे कलर का ऑप्शन मिलता है। जैसे यहाँ पे अगर हम ब्लू सेलेक्ट कर लेते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ब्लू कलर में शो कर रहा है। इतना करने के बाद जस्ट आपको यहाँ पे सिंक पे टैप कर देना है एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सिंक्रोनाइजेशन जो है वो स्टार्ट हो चुका है और आपके वॉच में कुछ इस तरीके से ये शो करता है। एंड ये जो सिंक्रोनाइजेशन प्रोसेस है वो काफ़ी क्विकली जो है ना कंप्लीट हो जाता है। आप इस तरीके से देख सकते हैं कि watch face सिंक्रोनाइजेशन जो है वो कंप्लीट हो चुका है सक्सेसफुली। एंड यहाँ पे custom watch face जो है वो इस तरीके से शो कर रहा है। तो इस तरीके से जो है ना आप अपने गैलरी का कोई भी इमेज जो है as a watch face Amazfit Bip 3 smart watch में यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारा आपको वॉच फेसेस देखने के लिए मिल जाता है। तो कोई भी watch face अगर आपको यूज़ करना है नॉन कस्टमाइजेबल तो जस्ट आपको उस watch face के ऊपर टैप करना है एंड स्टार्ट सिंक्रोनाइजेशन के ऊपर टैप करना है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफ़ी क्विकली जो है ना ये watch face जो है वो सिंक्रोनाइज हो जाएगा आपकी वॉच में। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि watch face सिंक्रोनाइजेशन जो है वो कंप्लीट हो चुका है। एंड ये कुछ इस तरीके का watch face है जिसमें काफ़ी सारा डिटेल्स आपको देखने के लिए मिल जाता है। सो अगर आपको custom watch face use करना है ना तो सिर्फ दो ही ऑप्शन मिलता है, बट यहाँ पे आपको अलग-अलग तरीके का काफ़ी डिटेल्ड और काफ़ी अलग-अलग टाइप का watch face मिल जाता है, वो आप यूज़ कर सकते हैं। Custom watch face में सिर्फ ये दो ऑप्शन है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और Amazfit bip 3 से रिलेटेड अगर आपका कोई भी डाउट या क्वेरी हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करना और चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल फ्री है। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।